हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करते हैं upcoming smartphone Xiaomi Redmi Note 11S की। दोस्तों ये एक budget smartphone होने वाला है और बात करते हैं दोस्तों इसके डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.43 इंचेस की full H D plus AMOLED display मिलेगी जो कि 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आएगी। साथ ही इसमें आपको 1000 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगी और दोस्तों इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन भी दी गई है। तो डिस्प्ले के मामले में ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा होने वाला है। साथ ही दोस्तों ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड 11 पे रन करेगा और इसमें आपको एम आई यू आई 13 देखने को मिलेगा। प्रोसेसर की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको मीडियाटेक हेलियो जी नाइन्टी सिक्स मिल सकता है जो कि 12 नैनोमीटर पे बेस्ड प्रोसेसर है और ये एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। साथ ही आपको Mali G P U G fifty seven M C two मिलेगा जो कि अच्छा जी पी यू है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। स्टोरेज और रैम की बात करें तो दोस्तों ये smartphone six G B RAM और sixty four G B storage capacity में लॉन्च हो सकता है और साथ ही इसके दूसरे वेरिएंट भी लॉन्च हो सकते हैं जैसे कि six G B RAM, one twenty G B storage और eight G B RAM, one twenty G B storage. Storage type दोस्तों आपको इसमें यू एफ एस 2.2 मिलेगी जो कि काफ़ी फास्ट स्टोरेज है। और आइए दोस्तों बात करते हैं इसके कैमरा कॉम्बिनेशन की। दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको रियर में क्वाड रियर कैमरा मिलेगा जिसमें कि मेन कैमरा आपको 108 मेगापिक्सल्स का मिलेगा जो कि एफ वन पॉइंट नाइन अपर्चर के साथ आएगा। और इसके अलावा आपको 8 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलेगा जिसमें कि आपको एफ टू पॉइंट टू अपर्चर मिलेगा। इसके अलावा दो दो मेगापिक्सल्स के मैक्रो और डेप्थ कैमरा भी आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही दोस्तों इसके सेल्फी कैमरा की बात करें तो इसमें आपको 16 एम पी का सेल्फी कैमरा मिलेगा विथ एफ टू पॉइंट फोर aperture के साथ में। इसके अलावा इस स्मार्टफोन में आपको दोस्तों स्टीरियो स्पीकर्स मिलेंगे। और अदर कनेक्टिविटी फीचर्स की बात करें तो वाईफाई डुअल बैंड, ब्लूटूथ 5.0 और एन एफ सी सपोर्ट भी मिल सकता है। साथ ही ये smartphone U S B type C 2.0 के साथ आएगा जिसमें कि आपको ओ टी जी सपोर्ट भी मिलेगा। इसके सिक्योरिटी फीचर की बात करें तो ये smartphone side mounted fingerprint sensor के साथ आएगा और साथ ही इसमें आपको दूसरे ज़रूरी सेंसर भी दिए गए हैं। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको 5000 एम ए एच की बिग बैटरी मिलेगी और साथ ही आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। 33 वॉट का पावर अडेप्टर आपको इन द बॉक्स मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन क्वालकॉम क्विक चार्ज 3.0 को सपोर्ट करता है। और दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको 3 कलर वेरिएंट में अवेलेबल होगा, ग्रेफाइट ग्रे, पर्ल वाइट और ट्विलाइट ब्लू।
ये स्मार्टफोन दोस्तों अंडर थर्टीन थाउजेंड लॉन्च हो सकता है और बजट रेंज में ये स्मार्टफोन एक बढ़िया स्मार्टफोन साबित हो सकता है दोस्तों। जब ये लॉन्च हो जाएगा इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें technicalng.
Subscribe कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।